एवरीवन तो अभी मैं हूँ Kausani K M V N T R S centre पे। तो K M V N is like Kumaon Mandal Vikas Nigam. तो कुमाऊं मंडल विकास निगम के गेस्ट हाउसेस रहते हैं कुमाऊं रीजन में। तो वो one of the best location पे रहते हैं। तो मैंने मुक्तेश्वर और काफ़ी जगह पहले एक्सप्लोर किया हुआ है। तो मैंने नोटिस किया कि उनकी location one of the best location रहती है। यहाँ पे काफ़ी अच्छे रिजॉर्ट्स भी हैं, होटल्स भी हैं। लेकिन अगर आपको कोई डाउट हो कभी और कोई भी कंसर्न हो लाइक कौन सा व्यू अच्छा रहेगा, किस जगह से व्यू अच्छा रहेगा, तो you can always try K M V N. तो ऐसे ही गढ़वाल साइड में भी है गढ़वाल मंडल विकास निगम। मैं अभी प्री सीज़न में आया हूँ Kausani में, तो होटल प्राइजेस सिक्सटी परसेंट है ओरिजिनल के। अगर आप आए यहाँ पे तो मैं सजेस्ट करूँगा कि अर्ली बुकिंग कर लें, क्योंकि सीज़न टाइम पे काफ़ी डिफ़िकल्टी होती है। तो प्री सीज़न में कोई इशू नहीं है, आप आके आराम से यहाँ पे देख सकते हैं। तो हम कंटिन्यू करेंगे अपनी जर्नी। उससे पहले मैं आपको यहाँ का एक क्विक टूर दे दूँ। तो हम इन कॉटेजेस में रुके थे। तो ये है कुमाऊं मंडल विकास निगम के एग्जीक्यूटिव कॉटेजेस। तो ऊपर लेवल टू में है रॉयल कॉटेजेस, ऐसे करके डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मेन एंट्रेंस से। तो जब आप Kausani एंटर करेंगे तो वहाँ से लेफ़्ट लेके आप आएंगे सीधे जीरो पॉइंट पे। तो ज़ीरो पॉइंट इसलिए क्योंकि इसके आगे कोई रोड कनेक्टिविटी नहीं है। तो ये उसका मेन एंट्रेंस है। यहाँ पे कुछ पार्किंग अवेलेबल है यहाँ पे, और राइट साइड में रिसेप्शन। तो डाइनिंग हॉल भी रिसेप्शन में ही अवेलेबल है। और अगर आपको डाइनिंग लाइक रूम सर्विस चाहिए तो आपको उनको पहले बताना पड़ेगा, लेकिन अभी स्टाफ कम होने की वजह से रूम सर्विस अवेलेबल नहीं थी, तो इसलिए हमें यहाँ पे आके डाइनिंग करनी पड़ी। लेकिन आप रिक्वेस्ट करें तो और कोई रीज़न हो तो आप दे सकते हैं। K M V N Kausani mainly divided है टू ग्रुप्स में। उसमें है होटल्स रूम ऑप्शंस और कॉटेज ऑप्शंस। तो कॉटेज भी डिवाइडेड है टू ग्रुप्स में, रॉयल एंड एग्जीक्यूटिव कॉटेज। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ वन बाय वन। तो अभी लेवल वन पे जाएंगे। तो अभी लेवल वन पे है एग्जीक्यूटिव कॉटेज और ये पार्किंग एक्सेसिबल है, तो आप देख सकते हैं सामने। इनमें डबल बेड ऑप्शंस हैं और अगर जैसे मैंने पहले बताया था, अगर एडिशनल बेड चाहिए तो ट्वेंटी परसेंट एक्चुअल प्राइस के डिडक्ट करेंगे। और ये लेफ़्ट साइड पे है रॉयल कॉटेज, तो I think दो हैं वहाँ पे, पार्किंग एक्सेसिबल है यहाँ पे भी। और राइट साइड पे है another two set of royal cottage और uh, एक कॉन्फ्रेंस रूम है। तो ये राइट साइड में जो आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये है कॉन्फ्रेंस हॉल। तो कोई बिज़नेस मीटिंग हो या फिर स्मॉल गेट टुगेदर हो तो आप इसको बुक कर सकते हैं। और ये भी पार्किंग के लिए थोड़ा एरिया यहाँ पर अवेलेबल है। और ये जो रोड जा रही है ये गई रॉयल कॉटेज को। तो यहाँ पे भी कपल ऑफ ऑप्शंस अवेलेबल हैं। अगेन पार्किंग एक्सेसिबल है यहाँ पे भी। तो आज का हमारा प्लान है Baijnath टेम्पल विजिट करने का। उसके बाद हम जाएंगे Anaskati Ashram और फिर हम विजिट करेंगे सुमित्रा नंदन पंत जी की जन्मस्थली। Baijnath Kausani से अराउंड सिक्सटीन किलोमीटर्स है और अराउंड थर्टी मिनट्स लगेंगे। चलिए कंटिन्यू करते हैं यहाँ से और मैं आपको मिलूँगा Baijnath पे। तो अभी जस्ट हमने एंटर किया है Baijnath पे। तो राइट साइड पे ये है gomti river और रिवर के अपोजिट साइड जो छोटा सा टाउन दिखाई दे रहा है वो है गरुड़। तो ये ब्रिज क्रॉस करते हुए आप गरुड़ से Baijnath को कनेक्ट करेंगे। तो थोड़ा सा आगे जाके पार्किंग अवेलेबल है, तो वहाँ से हंड्रेड मीटर है I think by walk, तो आप वहाँ पार्क करके यहाँ आ सकते हैं। तो ये रिवर, रिवर साइड में बहुत ही खूबसूरत टेंपल है Baijnath का। तो ये टेंपल है लॉर्ड शिवा का, जो बोला जाता है कि Kumaon Katyuri kings ने अराउंड 1150 ईस्वी में बनाया था। तो Baijnath एक्चुअली में एक टेंपल complex है जिसमें शिवा, गणेशा, पार्वती, चंद्रिका, कुबेर, सूर्य और ब्रह्मा जी की मूर्तियां हैं। तो ये एक टेंपल complex है। तो ये सभी जो टेंपल बने हुए हैं वो स्टोन से कार्व किए गए हैं। मैंने यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करी जो काफ़ी स्ट्रेंज भी थी। तो मेन टेंपल को छोड़ के जितने भी टेम्पल्स हैं उनमें मूर्तियाँ नहीं हैं। तो मूर्तियाँ एक रूम पे लॉक की गई हैं। तो बाद में पुरातत्व विभाग एक म्यूज़ियम बनाने वाला है यहाँ पे, तो वो मूर्तियों को वहाँ पर डिस्प्ले पे रखा जाएगा। तो सेफ्टी रीज़न से भी, ताकि कोई नुकसान ना पहुँचाए, क्योंकि काफ़ी पुरानी like almost one thousand year old जो, जो मूर्तियाँ हैं उनकी सेफ्टी के लिए मुझे लगता है ये एक्शन लिया गया है। तो मैं आपको वीडियो के एंड में दिखाऊंगा वो कहाँ पर लॉक है। तब तक एक यहाँ का क्विक टूर कीजिए टेंपल complex का।
तो जैसा कि मैं आपको पहले बता रहा था कि नीचे टेंपल कॉम्प्लेक्स में कुछ टेम्पल्स हैं जिनमें मूर्तियाँ नहीं हैं, तो वो मूर्तियाँ यहाँ पे लॉक की गई हैं। तो ये सब यहाँ पे लॉक्ड हैं, बाद में यहाँ पे एक म्यूज़ियम बनने वाला है, तो वो डिस्प्ले पर रखी जाएंगी इन फ्यूचर। तो Baijnath के बाद हम निकल रहे हैं Kot Bhramri Devi Temple, जो कि पास में ही है। तो Baijnath से निकल के अभी हम पहुँचे हैं Bhagwati Mata Kot Bhramri Devi Temple, जिन्हें कोट का मंदिर भी बोला जाता है। तो इस टेंपल की अपने आप में काफ़ी इम्पोर्टेंस है। पहला तो ये कि Nanda Devi Raj Jat Yatra, जो कि हर बारह साल में सेलिब्रेट की जाती है कुमाऊं और गढ़वाल में, तो वो यहाँ से होके भी निकलती है। तो लास्ट ये हुई थी 2014 में। तो एवरी 12 ईयर्स ये होती है, तो ये उसका एक पड़ाव है। और दूसरा है कि शुक्ल अष्टमी को चैत्र मंथ में, मार्च और अप्रैल में एक काफ़ी बड़ा फेयर यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया जाता है, तो उसको अटेंड करने काफ़ी दूर दूर से लोग आते हैं, इसलिए ये टेंपल का अपने आप में काफ़ी इम्पोर्टेंस है इस एरिया में। और ये भी बोला जाता है कि कत्यूरी जो रूलर्स थे, तो यहाँ पे कभी फोर्ट हुआ करता था उनका 2500 BC से लेकर 700 AC तक। और उनकी जो Katyuri kings थे, तो उनकी जो Kuldevi थी वो थी Bhramari, सो Kot Bhramari या Nanda Devi. तो ये एरिया इसलिए अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंस रखता है। तो यहाँ पे कभी एक टाइम पे फोर्ट हुआ करता था। अब टेंपल विजिट करके हम निकल रहे हैं Kausani की तरफ। वहाँ पे हम जाएंगे Anaskati Ashram. तो चलिए कंटिन्यू करते हैं यहाँ से।
अभी हम वापस आ चुके हैं Kausani में। तो Kausani में ही स्थित है Anaskati Ashram. तो हमने अपनी जर्नी स्टार्ट करी थी KMVN Kausani से, फिर हम गए थे Baijnath, फिर Kot Bhramari temple. अभी हम वापस Kausani में एंटर कर चुके हैं और Kausani में लाइक मेन चौराहे से अराउंड हाफ किलोमीटर पे है Anaskati Ashram. तो गांधी जी ने यहाँ 1929 में विज़िट किया था, तो टू वीक्स के लिए वो यहाँ रुके थे और Anasakti पर उन्होंने समीक्षा भी लिखी थी यहाँ पे। तो अभी उनके याद पे यहाँ पे प्रेयर्स ऑर्गेनाइज होती हैं और उनके जीवन से जुड़ी हुई काफ़ी पुरानी फ़ोटोज़ यहाँ पे अंदर मेन हॉल पे हैं। तो अंदर फ़ोटोग्राफी अलाउ नहीं थी, तो इसलिए मैंने कोई फ़ोटो वगैरह क्लिक नहीं करी है वहाँ पे। तो लेकिन आप अंदर जाएंगे तो उनके जीवन में लाइक बर्थ से लेके उनकी डेथ तक पूरा जितनी भी मेन इवेंट्स हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन और फ़ोटोज़ वगैरह दी गई हैं। तो काफ़ी ब्यूटीफुल प्लेस है ये और अंदर प्रेयर्स भी ऑर्गेनाइज होती हैं टाइम टाइम पे। तो बाकी आप इनकी वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं Anaskati Ashram की, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और मैं सजेस्ट करूंगा अगर आप Kausani आए तो ज़रूर यहाँ पे विज़िट कीजिए। और ये एरिया भी काफ़ी रिनोवेट भी हो चुका है, तो अभी भी इसमें थोड़ा बहुत काम चल रहा था बाहर पे। तो जब भी आपको टाइम मिले ज़रूर विज़िट कीजिएगा। चलिए कंटिन्यू करेंगे। अब हम यहाँ से निकल रहे हैं सुमित्रा नंदन पंत जी की जन्मस्थली। तो सुमित्रा नंदन पंत जी का जन्म Kausani में ही हुआ था। उनके जीवन से जुड़ी हुई जो भी चीज़ें हैं लाइक उनको वहाँ पे प्रिजर्व किया गया है और वहाँ पे एक म्यूज़ियम बनने वाला है। तो I think मैंने जब उनसे बात करी थी तो बोल रहे थे कि सिक्स मंथ में वो काम कंप्लीट हो जाएगा। कोरोना की वजह से थोड़ा काम में डिले हुआ था, इसलिए वो कंप्लीट नहीं हो पाया। तो अब हम यहाँ से कंटिन्यू करेंगे और सुमित्रानंदन पंत जी की जन्मस्थली जो है वो मेन Kausani में ही है, आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी वहाँ पहुँचने पे। चलिए कंटिन्यू करते हैं यहाँ से। अभी हम एंटर कर रहे हैं सुमित्रानंदन पंत राजकीय संग्रहालय Kausani बागेश्वर। ये लेफ़्ट में जो आपको बिल्डिंग दिखाई दे रही है यहीं पर सुमित्रानंदन पंत जी का जन्म हुआ था ट्वेंटी मई नाइनटीन हंड्रेड को। तो अभी यहाँ पे कंस्ट्रक्शन चल रहा है अंदर, तो इसको म्यूज़ियम में कन्वर्ट किया जाएगा। तो जो बिल्डिंग आपको ऊपर दिख रही है टॉप में, अभी उनसे जुड़ी हुई जो भी मैंने बताया था कि चीज़ें प्रिजर्व की गई हैं, तो अभी वहाँ पर डिस्प्ले में रखी गई है। बाद में उसको जब ये काम कंप्लीट हो जाएगा इस बिल्डिंग का, तो उसको शिफ्ट करेंगे यहाँ पे।
तो आपने अपनी लाइफ में ज़रूर उनकी पोएम्स पढ़ी या सुनी होंगी। तो उनकी जो पोएम्स होती थी वो नेचर से, पीपल से और रोमांटिक काइंड ऑफ होती थी। तो नेचर से बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड होती थी वो। और उनको इंडियन गवर्नमेंट से पद्म भूषण मिला था 1961 को। उसके अलावा साहित्य अकेडमी अवार्ड भी उनको मिला था 1960 को। और 1969 में ज्ञानपीठ अवार्ड भी उनको मिला था फॉर लिटरेचर। तो ये है वो हॉल जहाँ पे उनकी जीवन से जुड़ी हुई चीज़ें संभाल के रखी गई हैं। तो ये कुछ चेयर, टेबल और क्लोथ्स हैं जो वेयर करते थे। आपने देखा होगा फ़ोटो में मोस्टली वो जो कोट पहना करते थे। तो उनसे जुड़ी हुई जितनी भी चीज़ें हैं और कुछ डिग्रियां जो उन्होंने फेमस डिग्री हासिल करी थी लिटरेचर में, वो भी यहाँ पे डिस्प्ले पे हैं। और जो अवार्ड उनको मिले थे, अवार्ड तो डिस्प्ले पे नहीं है काफ़ी, लेकिन कुछ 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 अवार्ड मैंने देखा यहाँ पे डिस्प्ले में रखे गए हैं। तो ये ये पूरा का पूरा जो सामान यहाँ आपको दिख रहा है, ये बाद में नीचे बनने वाले रूम पे शिफ्ट किया जाएगा। और जो टॉप लेफ्ट में देखिए उनके ग्लासेस भी आपको दिख रहे होंगे। और यहाँ पे कुछ काफ़ी पुरानी फ़ोटोज़ हैं उनकी, और उसके अलावा काफ़ी ओल्ड बुक्स भी हैं यहाँ पे। तो मैंने देखा एक बुक ऑलमोस्ट हंड्रेड ईयर ओल्ड थी। तो काफ़ी पुरानी किताबें रखी हुई हैं यहाँ पे। तो वैसे इसको काफ़ी अच्छा मैनेज किया गया है अभी तक। अब जब नीचे म्यूज़ियम बन जाएगा तो ये आ, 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 सबके लिए इजीली डिस्प्ले पे अवेलेबल रहेगा। अभी फ़िलहाल ये स्कैटर्ड है कुछ कुछ, और कुछ सामान एक्चुअली उन्होंने बॉक्स में रखा हुआ है, जो कि बाद में बोल रहे थे कि जब म्यूज़ियम बनेगा तभी वो ओपन करेंगे। तो आई होप काम जल्दी कंप्लीट हो। तो जैसा मैंने पहले बताया था कि ऑलमोस्ट सिक्स मंथ और लगेंगे, कोरोना की वजह से थोड़ा डिले हुआ था। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और बाकी मैं इंफॉर्मेशन डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा। अगर आपको कोई भी क्वेरी और कमेंट्स हो तो प्लीज़ मैसेज कीजिएगा। And thanks for watching.